बच्चों, ये है हमारा लेक्चर 197 और हम कर रहे थे हिस्ट्री में आपका chapter vital villages thriving towns कि किस तरह से विलेजेस फेमस थे, टाउन्स थे प्रॉस्परस पिछले ज़माने में। सो uh, हम थे page number 86 crafts and craft person. Craft person कौन होते हैं? क्राफ्ट पर्सन मतलब अलग अलग तरह की जो कलाकारियाँ करते हैं, अलग अलग चीज़ें बनाते हैं, उन्हें कर, कहते हैं क्राफ्ट पर्सन, अलग अलग चीज़ें बनाते हैं। सो, क्राफ्ट मतलब एक कहते हैं ना कला। सो, आपने देखा कि आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है क्राफ्ट का, मतलब आर्कियोलॉजिकल मतलब हिस्टोरियंस ने खोद के ये भी निकाला है कि पहले के लोग क्राफ्ट भी करते थे। सो, उसमें क्राफ्ट में ये लोग क्या करते थे? सो these include मतलब क्राफ्ट क्राफ्ट में ये लोग क्या करते थे? Craft include extremely fine pottery known as the northern black polished ware N B P W. So ये लोग फाइन पॉटरी अच्छे से पॉट्स वगैरह बनाते थे, उसका नाम था नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर। इस इस कलाकारी को नाम नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर इसलिए मिला कि ये नॉर्दर्न पार्ट में की जाती थी, नॉर्दर्न पार्ट के लोग करते थे, इसलिए इसका नाम नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, मतलब काली कलर के, काले कलर का क्राफ्ट था, काले मटके ऐसा कुछ बनाते थे। काफ़ी तो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिले भी नहीं इनको, आर्कियोलॉजिस्ट को, ये जो हिस्टोरियंस हैं। आर्कियोलॉजिस्ट कौन? मतलब जो पुरानी चीज़ें खोद के बताते हैं कि टाइम के बारे में बताते हैं कि कब का है, क्या चीज़ें थी वैसा। So archaeological evidence for many crafts may not have survived. So ये सर्वाइव नहीं हुआ था। We know from text that the manufacture of cloth was important. So हमें टेक्स्ट से पता लगा कि जो क्लोथ का मैन्युफैक्चर था वो ज़रूरी था, मतलब क्लोथ का मैन्युफैक्चर भी किया जाता था उस टाइम। कहाँ कहाँ क्लोथ मैन्युफैक्चर होता था, कपड़ा कहाँ कहाँ बनता था पिछले ज़माने में। So there were famous centres such as Varanasi in north, north में वाराणसी में बनता था, and Madurai in the south, और साउथ में मदुराई में बनता था। दोनों मर्द औरत दोनों यहाँ काम करते थे कपड़ा बनाने का। सो uh, काफ़ी क्राफ्ट पर्सन थे और मर्चेंट्स थे। अब वो एसोसिएशंस बनाने लगे जिनको हम श्रेणीज कहते हैं। क्राफ्ट पर्सन और मर्चेंट्स क्या बनाने लगे? एसोसिएशंस, जिनका जिनको श्रेणी कहा जाता है। ये श्रेणी जो क्राफ्ट पर्सन की श्रेणी थी, श्रेणी मतलब इनकी एसोसिएशन, एसोसिएशन मतलब ग्रुप, ठीक है। सो क्राफ्ट पर्सन कौन? ये जो कलाकार थे, कलाकार मतलब जिनको भाई अलग अलग चीज़ें पॉट और ये सब बना सकते थे, कपड़े बनाना, पॉट बनाना, ये सब कला बनाने के काम, दैट उन्हें क्राफ्ट पर्सन कहा जाता है। मर्चेंट्स कौन थे? मर्चेंट मतलब वो मर्चेंट का मतलब होता है आ, मर्चेंट मीन्स ठीक है। सो व्यापारी क्या होते हैं? जो खरीद बेच करते हैं चीज़ों का। सो, बहुत सारे व्यापारियों ने और क्राफ्ट पर्सन ने मिलकर एसोसिएशंस बनाई जिन्हें श्रेणीज कहा जाता है। ये जो श्रेणियाँ होती हैं क्राफ्ट पर्सन की ट्रेनिंग देती हैं और रॉ मटेरियल लाती हैं और डिस्ट्रीब्यूट करती हैं फाइनल प्रोडक्ट। तो श्रेणीज ऑफ मर्चेंट, ये श्रेणी मतलब ये इनका ग्रुप था, ये रॉ मटेरियल देती थी, जो क्राफ्ट पर्सन है उनको रॉ मटेरियल कच्चा माल ला के देती थी। प्रोक्योर्ड रॉ मटेरियल मतलब देना, रॉ मटेरियल देना, रॉ मटेरियल मतलब कच्चा माल। देखो कुछ भी बनाना हो पहले कच्चा माल चाहिए होता है। कच्चा माल मतलब बेसिक चीज़ें, जैसे अगर मुझे एक राखी बनानी है पेपर की तो मुझे क्राफ्ट पेपर चाहिए, सीजर चाहिए, कलर चाहिए, तो तो मैं राखी बना पाऊंगी ना। तो वैसे ही कोई भी चीज़ के लिए रॉ मटेरियल कच्चा माल चाहिए होता है। सो ये कच्चा माल इनको मिलता था। This then श्रेणीज ऑफ मर्चेंट्स, फिर इन्होंने क्या किया, इन मर्चेंट्स ने ट्रेडिंग करना चालू किया। ट्रेडिंग मतलब खरीद फरोख्त करना चालू किया। श्रेणीज बैंक की तरह भी काम करते थे जहाँ अमीर आदमी और औरत पैसे देते थे। सो बैंक की तरह मतलब वो पैसे इनके पास होते थे जिनको ज़रूरत होती थी। श्रेणीज also served as banks where rich man and woman deposited money. ये इन्वेस्ट किया जाता था and part of the interest was return और use to support religious institution such as monasteries. So ये पैसा इन्वेस्ट किया जाता था और थोड़ा इंटरेस्ट, थोड़ा दान भी किया जाता था, मोनेस्ट्रीज वगैरह होती थी उनको दान भी किया जाता था, ठीक है। सो ये पैसा श्रेणीज को जो पैसा मिलता था वो मतलब लोग पैसा वहाँ रखवाते, जैसे बैंकों में कैसे रखवाते हैं लेते हैं वैसा। सो जो इंटरेस्ट होता था, जो ब्याज होता था इस पैसे का, वो इनको रिटर्न किया जाता था लोगों को, या तो वो पैसा धार्मिक कामों के लिए लगाया जाता था, भगवान के कामों के लिए लगाया जाता था। इसके बाद क्लोजर लुक are Arikamedu. Arikamedu क्या है? सो आरिकामेडु पुडुचेरी में आया। So between 2200 1900 years ago, Ari, uh, Arikamedu was a coastal settlement where ships unloaded goods from distant land. Arikamedu क्या है? आरिकामेडु एक जगह का नाम है जो है पुडुचेरी में। ये एक कोस्टल सेटलमेंट है। कोस्टल सेटलमेंट मतलब यहाँ के, यहाँ के किनारे लोग रहते हैं, यहाँ के किनारे लोग रहते हैं। Where ships unloaded goods from distant lands. यहाँ क्या आता है, शिप्स उतरती हैं, मतलब शिप्स अलग-अलग जगहों से शिप्स आती हैं और सारा जो माल है, शिप्स का माल है वो यहाँ उतरता है। कोस्टल सेटलमेंट मतलब कोस्टल मतलब कोस्टल एरिया मतलब नदी और ऐसे किनारे, सेटलमेंट मतलब वहाँ लोग रहते हैं, coastal settlement. A massive big structure with which have been A massive brick structure which have been a warehouse was found at the site. यहाँ पे ये लोग वेयर हाउस भी बनाते थे। वेयर हाउस का मतलब क्या होता है? वेयर हाउस का मतलब गोडाम टाइप नहीं होता है। ये लोग आ, क्या करते थे? आ, पत्थरों का गोडाउन भी बनाते थे, ठीक है। So a massive brick structure which may have been a warehouse was found at the site. Other finds include pottery from the Mediterranean region such as amphorae, tall double-handed jars that contain liquid such as wine or oil, and stamped red glazed pottery known as Arretine ware. So बाकी इनको क्या दिखता था? So other finds include pottery from the Mediterranean region. बाकी इनको क्या दिखता था? इनको पॉटरी और जब ढूंढा गया आरिकामेडू रीजन में और खुदाई की गई तो क्या मिला? पॉटरी मिली इनको मेडिटेरियन रीजन से pottery such as amphorae, tall double handed jars, मतलब दो हैंडल वाले जार मिले जिसको एम्फोरे कहते हैं। एम्फोरे क्या होते हैं? जार होते हैं, ऐसे जार होते हैं और डबल हैंडल होता है, ऐसे एक हैंडल दूसरा हैंडल, ठीक है, एम्फोरे कहा जाता है। तो जब खुदाई की गई सो पॉटरी मिली, मटके वगैरह मिले, फिर जार मिले, ठीक है, and stamped red glazed pottery, और एकदम लाल चमकीली पॉटरी भी मिली, known as Arretine ware. So उसे अरेटाइन वेयर कहा जाता है, which was named after a city in Italy. उसका नाम एक इटली के शहर पर पड़ा, ठीक है। क्या क्या मिला? एम्फोरे। एम्फोरे क्या होता है? जार होते हैं। And stamped red glazed pottery, चमकीली पॉटरी मिली, नोन एज एरेंटाइन वेयर। तो उसे which was named after a city in Italy, उसका नाम इटली के एक शहर पे रखा गया। This was made by pressing wet clay into a stamped mould. So ये कैसे बनाया गया? आ, मतलब गीला गीली मिट्टी ली जाती थी और एक मोल्ड में उसको डाला जाता था और एक और तरह की पॉटरी की जाती थी। There was yet another kind of pottery which was made locally, the Roman designs were used. So एक और तरह का था, there was yet another kind of pottery, एक और तरह की पॉटरी थी जो लोकली बनाई जाती थी। भल रोमन डिज़ाइंस भी यूज़ होती थी पर ये लोकल टाइप का भी पॉटरी किया जाता था, मटके वगैरह लोकल हिसाब से बनाए जाते थे। Roman lamps, glassware and gems have also been found at this site. यहाँ और क्या क्या मिलता था?
लैंप मिलते थे, ग्लास वेयर, जेम्स। जेम्स का मतलब क्या होता है? G E M S, gems. Gems मतलब ये रुद्राक्ष वगैरह नहीं होते, पत्थर होते हैं जो लोग नहीं पत्थर पहनते हैं, शनि का पत्थर और ये पत्थर, ये देखो अब मेरी यहाँ पे भी पहना हुआ है, ठीक है। सो ऐसे लोग पहनते हैं, सो ये जेम्स होते हैं। So Roman lamps, glassware, Roman lamps तो पता है आपको, और ग्लासवेयर का मतलब ग्लास वाली चीज़ें, ठीक है। So gems have also been found. तो यहाँ आरिकमेडु की खुदाई हुई तो ये सब मिला। Small tanks have been found that were probably dyeing vats used to dye cloth. फिर छोटे छोटे टैंक्स भी मिले जो आ, मतलब वैट्स का मतलब है टैंक्स, छोटे छोटे टैंक्स जिनमें कलर भरे हुए थे और ये कलर क्लोथों जो क्लोथ को डाई करने के काम आते हैं। मतलब डाई मतलब जब कपड़ों में कलर करना होता है, डाई करना होता है, तो इनमें इन टैंक्स में से ये डाई निकाला जाता है। There is plenty of evidence for the making of beads from semi precious stones and glass. और आपको और भी चीज़ें दिखेंगी, बहुत सारे एविडेंस दिखेंगे कि किस तरह से बीड्स बनाई जाती थी। बीड्स का मतलब मोती बनाए जाते थे, चम जो है बहुत सारे कीमती पत्थरों में से मोती बनाए जाते थे, ग्लास में से मोती बनाए जाते थे, ठीक है। So small tanks have been used that were probably dyeing vats used to dye cloth. There is plenty of evidence for the making of beads from semi precious stones and glass, ठीक है। सो, इस तरह से this was about this whole chapter. Chapter का नाम था Vital Villages thriving towns. So अब हम करते हैं इस चैप्टर से कुछ बैक एक्सरसाइज, ठीक है। सो बैक एक्सरसाइज करते हैं। सो, ये है इस चैप्टर की back exercise. First, blank was a word used for large land owners in Tamil. Tamil भाषा में बड़े बड़े लैंड ओनर्स के लिए कौन सा शब्द यूज किया जाता था? सो आंसर है Vellalar. Vellalar. The Gram Bhojak often got his land cultivated by the Gram Bhojak. अच्छा, तमिल के लैंड लार्ज बड़े बड़े जमींदारों के लिए वेलालर वर्ड यूज होता था। The Gram Bhojak often got his land cultivated by the Gram Bhojak का ग्राम भोजक के लैंड में कल्टीवेशन कौन करता था, मतलब प्लांट्स कौन उगाता था? So slaves and hired workers, मतलब जो भाड़े पे उसके यहाँ काम करते थे।
Ploughmen were known as blank in Tamil. Tamil में प्लोमैन को क्या कहा, प्लो मतलब खुदाई करने वालों को क्या कहा जाता था? उजहावर, उजहावर, उजहावर कहा जाता था। काफी गृह, मोस्ट गृहपति वर ब्लैंक लैंड ओनर्स। बहुत सारे गृहपति छोटे छोटे जमींदार थे, smaller. Choose the correct answer. A, ring wells were used for. जो रिंग वेल्स थे किस काम आते थे? नहाने, कपड़े धोने, पानी डालने और ड्रेनेज, गटर के, सो ड्रेनेज के काम आते थे। हम एमसीक्यू कर रहे हैं, ये क्वेश्चन आंसर्स फिर मैं बाद में डिस्कस करती हूँ। B, punch marked coins were made of. ये जो पंच वाली कॉइन्स थी वो किससे बनती थी? सिल्वर से बनती थी। C, Mathura was an important village, port, religious centre या फॉरेस्टेड एरिया। मथुरा क्या था? मथुरा एक रिलीजियस सेंटर था, मतलब धार्मिक स्थान। Next, shrenis were associations of. Shrenis किसका ग्रुप था? सो श्रेणीज किसका ग्रुप था? क्राफ्ट पर्सन का ग्रुप था। ठीक है, क्राफ्ट पर्सन का ग्रुप था श्रेणीज। अब ये क्वेश्चन टू है, describe the functions of Gram Bhojak, why do you think he was powerful. Question two का पूछ रहा है कि ग्राम भोजक कौन था और वो पावरफुल क्यों था। सो, हम इसका आंसर लिखते हैं, answer two. So answer two, so answer two, the Gram Bhojak was the largest land owner. सबसे बड़ा लैंड ओनर ग्राम भोजक था। He had slaves and hired workers. उसके पास गुलाम होते थे और भाड़े के वर्कर्स होते थे। क्यों? टू कल्टीवेट द लैंड, मतलब उसकी जमीन पे कल्टीवेट, कल्टीवेट मतलब उसकी जमीन पे खेती करना।
वो इतना पावरफुल था कि किंग उस पर विश्वास करता था। He was powerful since, powerful क्यों था? क्योंकि राजा भी उस पर विश्वास करता था। Since king interested him, king made him collect taxes. राजा कहता था तू टैक्स कलेक्ट कर विलेजर से। और क्या क्या था? His other functions were those of a policeman and a judge. उसके बाकी काम क्या थे? पुलिसमैन के थे और जज के थे। Next question, list the crafts persons who would have been present in both villages and cities. गांव में भी हैं और शहर में भी है, ऐसे कौन से क्राफ्ट पर्सन हैं? क्राफ्ट पर्सन मतलब जो कलाकार हैं, जो कड़ियाकार, ये जो अलग-अलग चीज़ें बनाते हैं। सो ये क्राफ्ट पर्सन शहर में भी हैं, गांव में भी हैं, ऐसे कौन-कौन से हैं? So answer 3, carpenters, weavers, potters etcetera. ठीक है, सो, uh, जो कारपेंटर्स हैं, वीवर्स हैं, पॉटर्स हैं, ये सब क्या हैं? ये विलेज में भी हैं और सिटीज में भी हैं। ठीक है, सो ये हुआ हमारा आंसर 3। ठीक है, अभी हम क्या देखेंगे? अभी हम देखेंगे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस इसी के ही। एक्स्ट्रा क्वेश्चंस में हम देखते हैं एमसीक्यूज। तो एमसीक्यूज हमारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस हैं, ये आपको नोटबुक में लिखने हैं। First, the use of iron in the Indian subcontinent began about. जो आयरन है, लोहा है, लोहे का यूज हमारे इंडिया में कब होना चालू हुआ? A 2000 years ago, B a million years ago, C 3000 years ago और डी 500 ईयर्स अगो। लोहे का इस्तेमाल हमारे इंडिया में कब होने लगा? सो आंसर है सी 3000 ईयर्स अगो, 3000 साल पहले। Second, Vellalar was the term used for. Vellalar जो नाम है वो किसके लिए यूज होता था? ए लार्ज लैंड ओनर्स, बड़े बड़े जमींदारों के लिए, बी स्मॉल फार्मर्स, छोटे छोटे फार्मर्स के लिए, सी कॉमन पीपल, आम आदमी के लिए, या डी स्लेव्स, गुलाम। किसके लिए यूज होता था? ए लार्ज लैंड ओनर्स, बड़े बड़े जमींदारों के लिए।
Third, Gram Bhojak was a powerful man and also worked as a. जो ग्राम भोजक थे वो बहुत ज़्यादा पावरफुल थे और कैसे काम करते थे? सो ग्राम भोजक पावरफुल आदमी थे और काम करते थे, worked as a both A B, जज, पुलिसमैन, काउंसलर या both A and B. So Gram Bhojak powerful था और जज भी था, पुलिसमैन भी था गांव का। सो वो दोनों जज और बोथ ए एंड बी, तो D option. Fourth number, Mathura is an important centre for the worship of. Mathura में किसकी पूजा की जाती है? A Lord Ram, B Lord Krishna, C Lord Vishnu या D both A and B. Mathura में किसकी पूजा की जाती है? सो मथुरा में पूजा की जाती है कृष्णा की, Lord Krishna. Five, between 2200 and 1900 years ago Arki, uh, Arikamedu was uh, 2200 और 1900 ईयर के बीच में अरिकामेडु क्या था? So Arikamedu A coastal settlement, B monastery, monastery का मतलब पूजा करने का स्थान, मतलब वो नहीं बुद्धों, बुद्धिस्ट की होती है, बुद्धिस्ट का पूजा करने का स्थान। सी रिलीजियस प्लेस, कोई धार्मिक स्थल या कुछ भी नहीं। सो कोस्टल सेटलमेंट था, मतलब नदी के किनारे लोग रहते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks. MCQ के बाद फिल इन the blanks देखते हैं। First, the post of Gram Bhojak was blank. जो ग्राम भोजक की पोस्ट थी, मतलब ग्राम भोजक का जो पोजीशन था वो क्या था? वॉज हेरिडिटरी। इसका आंसर क्या है फर्स्ट का? हेरिडिटरी। हेरिडिटरी मतलब मेरे पापा ग्राम भोजक थे, मेरे दादा भी ग्राम भोजक थे, मैं भी ग्राम भोजक, फिर मेरे बाद वाला भी, मतलब घर, घर के घर को मिलती थी। हेरिडिटरी, हेरिडिटरी मतलब वारसागत। Second, there were independent farmers also known as. Independent farmers मतलब जो किसी से ना लेना ना देना ना ख-, मतलब जो किसी से लेन देन नहीं। गृहपतिस क्या बोला जाता है उन्हें? गृहपतिस, G R I H A P A T I S, गृहपतिस। Independent farmers को गृहपतिस बोलते हैं। Third, blank literature was power popular in Tamil Nadu. Tamil Nadu में कौन सी किताबें फेमस थी या कौन सा लिटरेचर फेमस था? संगम। क्या नाम है? संगम लिटरेचर फेमस था तमिलनाडु में।
Fourth, the Jatakas were stories preserved by, जो स्टोरी थी जिनका नाम जातक था, जातक नाम की स्टोरियाँ कौन संभाल के रखता था? Were preserved by Buddhist monks. Buddhist monks Jataka नाम की स्टोरीज का संग्रह रखते थे। The associations of craft person and merchants were known as blank. जो क्राफ्ट पर्सन थे और मर्चेंट थे उनकी एसोसिएशंस को, मतलब उनकी ग्रुप को क्या कहा जाता था? श्रेणीस, S H R E N I S, श्रेणीस। Stamped red glazed pottery was known as blank ware. एकदम, अ, चमकीली लाल कलर के मटके या इन सब मट्टी, मिट्टी से बने हुए बर्तनों को क्या कहते थे? Arretine, A R R E, Arretine, Arretine, A R R E T I N E, Arretine. So ये थे हमारे छह फिल इन the blanks जो कि आपको नोटबुक में लिखने हैं। इसके बाद हम देखते हैं true false. So true false भी देख लेते हैं साथ ही साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है write T for true and F for false. First, the ploughshare was used to increase agricultural production. जो प्लोशेयर था, मतलब प्लोशेयर मतलब खुदाई करने के लिए एक, अ, औजार, तो वो क्या, अ, खेती बढ़ाने के लिए यूज होता था? हाँ, तो सही बात है, वो औजार खेती बढ़ाने के लिए ही यूज होता था, true. Second, most of the grihapatis were large land owners. जो बड़े बड़े गृहपति, गृहपति बड़े लैंड ओनर्स थे, फॉल्स, वो इंडिपेंडेंट लैंड ओनर्स थे। गृहपति इंडिपेंडेंट, लार्ज नहीं, इंडिपेंडेंट। इंडिपेंडेंट मतलब स्वतंत्र, छोटे मोटे स्वतंत्र land owners. Extremely fine pottery was found in the southern part of subcontinent. India के साउदर्न पार्ट में अच्छी अच्छी पोट्री मिलती थी, मतलब अच्छे अच्छे मिट्टी के बर्तन। फॉल्स, साउदर्न पार्ट में नहीं मिलते थे। Fourth, shrenis also served as banks where rich man and woman deposited money. Shrenis में पैसे, अ, रखे जाते थे, लिए जाते थे। सो ट्रू, श्रेणीज में पैसे रखे भी जाते थे, लिए भी जाते थे। Fifth, Arretine ware was named after a city in Germany. Arretine का नाम जर्मनी से पड़ा, फॉल्स, इटली से, फॉल्स। बच्चों अभी डिस्कस करेंगे match the following. Match the following में first, large land owners. Large land owners कौन थे? सो ग्राम भोजक थे लार्ज लैंड ओनर्स, दास कर्मकर थे वेलालर, कडाइसियार एंड अडिमाई, उजाह, अ, उझावर या एम्फोरे। लार्ज लैंड ओनर्स के लिए कौन सा वर्ड यूज किया जाता था? वेलालर। सो सी का फर्स्ट।
ऑर्डिनरी प्लोमैन, जो आम ऐसे ही प्लोइंग करते थे, खुदाई करते थे, उनके लिए कौन सा वर्ड यूज किया जाता था? उझावर, ठीक है, प्लोइंग करने वालों के लिए। लैंडलेस लेबरर, जिनके पास जमीनें नहीं थी, उनके लिए कौन सा वर्ड यूज किया जाता था? कड़ाई सियार एंड अदिमाई, ठीक है, जिनके पास जमीनें नहीं थी उनके लिए वर्ड यूज किया जाता था कड़ाई सियार अदिमाई। मर्द और औरत जिनके पास अपनी जमीन नहीं थी, man and woman who did not own land, जिनके पास अपनी जमीन नहीं थी वो थे दासा कर्माकर। दासा कर्माकर। Tall doubled handled jars that contain liquid, दोनों साइड से हैंडल होते थे वो लिक्विड जार, उनको क्या बोला जाता था? एम्फोरे। विलेज हेडमैन छूट गया। विलेज हेडमैन कौन था? सो विलेज हेडमैन गांव का मुखिया कौन होता था? ग्राम भोजक। Fourth. So large land owners कौन थे? लार्ज लैंड ओनर्स थे वेलालर। ऑर्डिनरी प्लोमैन जो आम खुदाई करने वाले कौन थे? उझावर। लैंडलेस लेबरर्स जिनके पास जमीनें नहीं थी वो कौन थे? कड़ाई सियार एदिमाई। विलेज हेडमैन गांव के मुखिया कौन थे? ग्राम भोजक। Man and woman who did not own land जिनके पास अपनी जमीन नहीं थी वो कौन थे? दासा कर्माकर। Tall doubled handed jars that contain liquid जिनमें लिक्विड होता था वो, वो होते थे एम्फोरे। ठीक है, सो ये था हमारा मैच the following. अब देखेंगे क्वेश्चन आंसर्स। अब हम देखेंगे very short answer type questions. Question 1, where were some of the largest collections of iron tools found? आपको लोखंड का या लोहे के जो औजार थे सबसे ज़्यादा पिछले ज़माने में कहाँ से मिले? So they were found in the megalithic burials. कहाँ मिले? Megalithic burials. Second, what was the use of iron tools? इन लोहे के औजारों का यूज क्या था? So iron tools were used for clearing forest, forest को क्लियर करना, काटना, एंड प्लोशियर, खुदाई करना, प्लोइंग करना, प्लोशियर।
Third, what did irrigation works include? Irrigation का काम मतलब क्या? So answer, irrigation works included canals, canal बनाना, वेल्स, टैंक, आर्टिफिशियल लेक्स। इसका मतलब इरिगेशन का मतलब पानी इकट्ठा करना ताकि प्लांट्स को सिंचाई के लिए दिया जा सके वो पानी। Fourth, mention any one function that was performed by the Gram Bhojak. Gram Bhojak, जो कोई भी एक काम ग्राम भोजक करता था, कोई भी एक काम बताओ। बहुत सारे काम हैं जो ग्राम भोजक करता था, पर कोई भी एक काम बताओ। Gram Bhojak collected taxes from the village for the king. Gram Bhojak क्या करता था? टैक्स लेता था, किससे? गांव वालों से। किसके लिए? राजा के लिए। Next, how did the Dasa Karmakar earn a living? जो दासा कर्मकर थे वो अपना जीवन कैसे चलाते थे? दासा कर्मकर अपना जीवन कैसे चलाते थे? So they use to work on the fields owned by others. वो क्या करते थे? दूसरों की फील्ड्स पे जाके काम करते थे। दासा कर्माकर कौन थे? सो दासा कर्माकर थे वो आदमी औरत जिनके पास खुद की जमीनें नहीं थी, ठीक है। सो वो दूसरों की जमीनों पे जाके काम किया करते थे। Next, what do you know about Jatakas? Jataka क्या था? सो, जातक क्या था? जातक स्टोरियां थी, स्टोरीज थी जो कि आम आदमियों ने बताई थी और बुद्धिस्ट मॉन्क ने उन स्टोरीज को संभाल के रखा था, आम आदमियों की कहानियाँ। So what do you know about Jatakas? तो answer is Jatakas were stories composed by ordinary people and preserved by the Buddhist monks. Jataka stories थी जो ऑर्डिनरी पीपल ने, जो आम आदमियों द्वारा लिखी गई थी एंड उन्हें संभाल के रखा था बुद्धिस्ट मॉन्क्स ने। Next question, name some profession of craft person living in both southern and northern parts of the subcontinent. अलग अलग क्राफ्ट पर्सन के नाम लिखो जो कि नॉर्थ कॉन्टिनेंट में भी रहते हैं एंड साउथ कॉन्टिनेंट में भी रहते हैं, मतलब नॉर्थ इंडिया में भी रहते हैं एंड साउथ इंडिया में भी रहते हैं, उन सब के नाम लिखो।
सो नॉर्थ और साउथ जगहों में इंडिया में जो जो प्रोफेशंस हैं, जो जो काम है क्राफ्ट पर्सन के, क्या कौन कौन से हैं? ब्लैक स्मिथ, ब्लैक स्मिथ मतलब लोहार, पॉटर मतलब मिट्टी का, मिट्टी के बर्तन बनाने वाला, कारपेंटर मतलब, अ, वो भी, अ, कारपेंटर लोहार हुआ, मतलब ये, ये भी इस, इसी काम में होते हैं कारपेंटर। वीवर मतलब वीव, कपड़े वगैरह बनाने वाला, ठीक है। So blacksmith, potter, carpenter, weaver, ठीक है। इसके बाद what is meant by ring wells, ring wells का मतलब क्या है? सो रोज ऑफ पॉट्स और ceramic rings arranged one on top of other came to be known as ring wells. Ring wells क्या थी? एक के ऊपर एक जब सिरेमिक, सिरेमिक मतलब कांच की, जो जिसमें चाय नहीं पीती वैसा कांच। सो सिरेमिक रिंग्स जब एक के ऊपर एक के ऊपर एक रखी गई उसे रिंग वेल्स कहा गया। How did people use ring wells? Ring wells को किस तरह से काम में लाया जाता था? So, uh, people used ring wells as toilets. कैसे काम में लाया जाता था? टॉयलेट्स की तरह काम में लाया जाता था और उसे, अ, ड्रेन्स और गार्बेज डंप्स की तरह भी काम में लाया जाता था। ड्रेन्स मतलब गटर और गार्बेज डंप्स। सो ये जो रिंग वेल्स बनाते थे सिरेमिक प्लेट्स की, उसे किस किस काम में लाया जाता था? ड्रेन्स, गार्बेज डंप्स और टॉयलेट्स। किन्हें? रिंग वेल्स को। रिंग वेल्स क्या थी? जो सिरेमिक रिंग से बनती थी। Next question, how was wealth measured during early times? पिछले ज़माने में, अ, पैसे का कैसे पता लगता था कि कौन, अ, मतलब पैसे कैसे, पैसे का आदान प्रदान, वेल्थ मतलब पैसे का आदान प्रदान कैसे होता था? So wealth was measured in terms of coins. Coins के हिसाब से पैसे लिए दिए, कॉइन्स मतलब सिक्के लेके देख के, मतलब सिक्कों का चलन था। पैसे का चलन कैसे था? सिक्कों के रूप में। Eleventh, what do you know about punch marked coins? आप पंच मार्क्ड कॉइन्स के बारे में क्या जानते हो? Earliest coins were punch marked coins. They came to be known like this because the designs were punched into the metal like silver or copper. पिछले ज़माने की कॉइन्स को पंच मार्क्ड कॉइन्स कहते थे। उन्हें ऐसे इसलिए कहा जाता था कि क्योंकि जो डिज़ाइंस थी पंच होती थी किस पे, पंचिंग मतलब ऐसे पंचिंग नहीं करते, छाप देते हैं किस पे, सिल्वर और कॉपर पे छाप देते थे, इसलिए इन्हें पंच मार्क्ड कॉइन्स कहा जाता था। किन्हें? पंच मार्क्ड कॉइन्स को। क्यों? क्योंकि पंच मार्क्ड कॉइन्स क्या होती थी, डिजाइन्स को सिल्वर और कॉपर पे पंच किया जाता था। Whose dynasty's capital was Mathura?
Uh, किस डायनेस्टी मतलब किस शासक का कैपिटल मथुरा था? किस शासक का कैपिटल मथुरा था? Mathura was the capital of the Kushanas. Kushanas, Kushanas एक डायनेस्टी थी, राजाओं की एक वो थी, राजाओं की एक डायनेस्टी, मतलब उनकी डायनेस्टी वर्ड का मतलब होता है शासक, शासन, उनका शासन में, शासन का कैपिटल था कुशानास। मथुरा का कैपिटल था कुश, मथुरा किसका कैपिटल था? कुशानास का। मथुरा का कैपिटल, मथुरा कैपिटल किसका था? कुशानास का। How can you say that Mathura was a religious place? आप कैसे बोल सकते हो कि मथुरा भक्ति भाव वाली जगह थी, धर्म वाली जगह थी? कैसे है मथुरा अभी भी भक्ति भाव रिलीजियस वाली जगह है, एकदम रिलीजियस धर्म वाली जगह है। क्यों? Answer, one could find Buddhist monasteries and Jain shrines in Mathura and also an important place for worship of Lord Krishna. आपको मथुरा में तीन चीजें दिखेंगी। पहला बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्रीज, मतलब बुद्धिस्टों का मंदिर बोल सकते हो आप, मतलब यही समझ लो, बुद्धिस्टों के मंदिर को बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्रीज कहते हैं। जैन श्राइन्स, फिर जहाँ जैन, जैन पूजा करते हैं उन, उन्हें जैन श्राइन्स कहते हैं। जैसे हिंदू पूजा करते हैं उन्हें टेम्पल्स बोलते हैं, मुस्लिम पूजा करते हैं उन्हें मॉस्क बोलते हैं, क्रिश्चियंस पूजा करते हैं उन्हें चर्च बोलते हैं। वैसे ही बुद्धिस्ट पूजा करते हैं उन्हें मॉनेस्ट्रीज कहते हैं, जैन पूजा करते हैं उन्हें श्राइन्स कहते हैं। तो आपको बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्रीज दिखेंगी, जैन श्राइन्स दिखेंगी मथुरा में। And also an important place for worship for Lord Krishna, ठीक है। और वो, अ, लॉर्ड कृष्णा की, अ, इम्पोर्टेंट प्लेस है वर्शिप की, मतलब पूजा की इम्पोर्टेंट प्लेस है। Mention the occupations of people who lived in Mathura. So, uh, जो लोग मथुरा में रहते थे उनकी ऑक्यूपेशंस लिखो। ऑक्यूपेशंस मतलब वो क्या-क्या बिजनेस करते थे, क्या-क्या काम करते थे मथुरा में रहने वाले लोग। सो, uh, वो गोल्ड स्मिथ थे, ब्लैक स्मिथ थे, वीवर्स थे, बास्केट मेकर्स थे, गार्लैंड मेकर्स थे, परफ्यूम मेकर्स। सो मथुरा में रहने वाले लोग क्या-क्या काम करते थे? मथुरा में रहने वाले लोग गोल्ड स्मिथ, गोल्ड स्मिथ मतलब सुनारे, सुनार, सोने का काम करने वाले, gold, gold. Black smith, black smith मतलब लोहार, लोहे, लोहे को, लोहे का काम करने वाले। वीवर्स, वीवर्स मतलब कपड़े को, कपड़ा बनाने वाले। बास्केट मेकर्स, बास्केट मेकर्स मतलब बास्केट बनाने वाले। गार्लैंड मेकर्स, गार्लैंड मेकर्स मतलब माला बनाने वाले, माला मतलब वो फूलों की माला, garland. And perfume makers, perfume तो आपको पता ही है, परफ्यूम बनाने वाले। सो, मथुरा में सब लोग ये ये काम करते थे।
Fifteenth number, what is northern black polished ware? इसको शॉर्ट में एन बी पी डब्ल्यू भी बोलते हैं। नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर क्या है? So answer, it is an extremely fine pottery which is black in colour and has a fine sheen. मतलब शाइन होगा ये, मतलब बहुत ही सुंदर पॉटरी है, मटके बनाने का एक बहुत ही सुंदर तरीका है और बहुत ब्लैक कलर का है, इसमें पॉट्स ब्लैक कलर के होते हैं और फाइन शाइन है, मतलब बहुत ही एकदम फाइन कारीगरी है इसमें, नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, ठीक है। सो बहुत पॉटरी बनाने का या मिट्टी के घड़े बनाने का बहुत ही आ, बहुत ही सुंदर तरीका है। काले कलर के बनते हैं और फाइन शीन और मतलब एकदम फाइन काम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Why were Varanasi and Madurai famous? Varanasi और मदुराई क्यों फेमस हुए? ठीक है, मदुराई और वाराणसी फेमस क्यों हुए? So Varanasi and Madurai were famous for the manufacturing of cloth. कपड़े को वहाँ कपड़ा बहुत अच्छा बनता, मतलब कपड़ा बनाया जाता था। सो मैन्यू क्लोथ मैन्युफैक्चरिंग की वजह से वाराणसी और मदुराई बहुत ज़्यादा फेमस हुए, ठीक है। सो, हमने आज क्या किया, हमने आज चैप्टर पूरा किया explanation, फिर हमने Back एक्सरसाइज की, इसके बाद हमने एमसीक्यूज किए, इसके बाद हमने ब्लैंक्स किए, फिर ट्रू फॉल्स किए, मैचे विद भी किए और ये क्वेश्चन आंसर्स किए 16, ठीक है। सो, आपको ये सब आपकी नोटबुक में लिखना है, ठीक है। काम कुछ ज़्यादा है बट प्लीज़ आप करना, अच्छे से करना। After writing each and everything in proper handwriting, kindly WhatsApp me the entire thing. Thank you.